नमस्कार दोस्तों, मैं कुशाल नागर स्वागत करता हूं आपके YouTube channel KUSHAL LLB पर। दोस्तों आज हम जानेंगे अंडरवर्ल्ड डॉन और इंडिया का most wanted don Dawood Ibrahim का जीवन परिचय। जी हां दोस्तों, आज हम जानेंगे दाऊद इब्राहिम की बायोग्राफी के बारे में। जी हां, सबसे पहले जानते हैं कि दाऊद का पूरा नाम क्या है। दोस्तों दाऊद का पूरा नाम है दाऊद इब्राहिम कास्कर। इसकी जन्मतिथि की बात करें तो 26 दिसंबर 1955 रत्नागिरी महाराष्ट्र में इसका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम पिता का नाम था इब्राहिम कास्कर, जो मुंबई पुलिस में हेड कांस्टेबल थे। माता का नाम अबीना बी था, जो हाउस वाइफ थी। और इनके भाइयों की बात करें तो इनके भाइयों का नाम साबिर अहमद, मुस्ताकिम अली, मोहम्मद साबिर अहमद, नोरा इब्राहिम, सबीर इब्राहिम कास्कर, जैतून अतुले, इकबाल हसन इनके भाइयों का नाम था। बहन की बात करें तो इनकी सिस्टर का नाम था फरजाना तुगेकर, मुमताज हसीना पारकर और सईदा पारकर। इनकी पत्नी की बात करें तो इनकी पत्नी का नाम है मैजबीन शेख उर्फ जुबीना जरीन। इनके बच्चों का नाम है मोइन इब्राहिम, मारिया इब्राहिम और मारूक इब्राहिम इनके बच्चों का नाम है। अगर इनके स्कूल की बात करें तो Ahmad Sailor high school Dongri Mumbai से इनने प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की। आप जानते हैं दाऊद इब्राहिम का जन्म, परिवार, शिक्षा एवं शुरुआती जीवन के बारे में। दोस्तों अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम महाराष्ट्र के रत्नागिरी में 27 दिसंबर 1955 को इनका जन्म हुआ था और उनके पिता शेख इब्राहिम अली कास्कर मुंबई पुलिस में कांस्टेबल थे। इनकी मां का नाम अमीना बी थी और दाऊद इब्राहिम के मन में पैसा कमाने की ललक शुरू से ही थी और आपराधिक गतिविधियों में ये शुरू से ही लगे हुए थे, जिसकी वजह से उन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। दाऊद किशोर अवस्था से ही शराब पीने, नशा करना जैसे बुरी आदतों का शिकार हो गया था और यही नहीं, अपने इस शौक को पूरा करने के लिए वह छोटी उम्र में ही चोरी करने लगा था और ड्रग सप्लाई, डकैती, लूटपाट आदि अपराधों को अंजाम देने लगा था। आप जानते हैं दाऊद इब्राहिम की गर्लफ्रेंड्स और शादी और बच्चों के बारे में। दोस्तों दाऊद का नाम भारतीय अभिनेत्री मंदाकिनी से भी जुड़ चुका है। इन दोनों की शादी के शादी करने तक की खबरें मीडिया में आई थी। फिलहाल दाऊद के घर वालों ने उसकी आपराधिक हरकतों से परेशान होकर उसकी शादी महजबीन उर्फ जुबीना जरीन से करवा दी थी। शादी के बाद उसे तीन मेहरीन, माजिया और मारूक नाम की तीन बेटियां हुई, जबकि मोइन नवाज नाम का बेटा हुआ। उसकी सबसे छोटी बेटी मारिया की मौत हो चुकी है और उसने अपने बड़े बेटी मारूक की शादी पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर जावेद मियांदाद के बेटे जुनैद से करवा दी और महारीन की शादी पाकिस्तानी अमेरिका अयूब से हुई, जबकि बेटे मोइन की शादी सोनिया नाम की लड़की के साथ करवाई है।
आप जानते हैं दाऊद इब्राहिम कैसे बना डॉन? जी हाँ दोस्तों, मोस्ट वांटेड आतंकी दाऊद इब्राहिम को शुरू से ही गलत शौक और बुरी आदतों की वजह से आपराधिक गतिविधियों में दिलचस्पी बढ़ने लगी थी। उसने सबसे पहले एक बिजनेसमैन के साथ लूटपाट कर पहली आपराधिक गतिविधि को अंजाम दिया। हालांकि उसे अपनी इस करतूत के लिए जेल भी जाना पड़ा था, लेकिन जेल से छुटने के बाद भी दाऊद में कोई सुधार नहीं आया, बल्कि वह मुंबई के अंडरवर्ल्ड डॉन करीम लाला की गैंग के साथ जुड़ गया और क्रिमिनल गतिविधियों को अंजाम देने लगा। लेकिन इसके बाद उसने अपने भाई के साथ मिलकर अपनी एक अलग क्राइम गैंग बना ली। दाऊद इब्राहिम को 1980 के दशक से पहले डॉन के रूप में ऐसी कोई खास पहचान नहीं मिली थी, लेकिन इसके बाद इसका नाम मुंबई अपराध जगत में तेजी से उभरा और 80 के दशक में दाऊद का नाम अपराध की दुनिया में सबसे बड़ा नाम बन गया, जो कि फिल्म फाइनेंसिंग से लेकर सट्टेबाजी तक काम करता था। वही अब तक दाऊद की आपराधिक गतिविधियां इतनी बढ़ चुकी थी कि वो लोगों को डरा धमकाकर फिरौती वसूल करने लगा, जिसकी वजह से वो मुंबई पुलिस की नज़रों में एक अपराधी के रूप में चढ़ गया और अपने गुनाहों के लिए उसे कई बार जेल भी जाना पड़ा था। लेकिन हर बार वह जेल से छूट जाता और नए जुर्म की वारदात को अंजाम देता था। यहाँ तक कि मुंबई में लोग उसके खौफ से डरने लगे थे और वह लोगों को डरा धमका कर करोड़ों रुपए ऐंठने का काम करता था। हालांकि इसके बाद लगातार वह अपनी आपराधिक कारनामों के लिए वह पुलिस के शिकंजे में फंसता रहा और 1980 में वह पुलिस को चकमा देकर दुबई भाग गया। इसी दौरान उसकी मुलाकात एक अन्य डॉन छोटे राजन से हुई। दोनों मिलकर भारत के बाहर काम करने लगे और आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देने लगे। वह विदेश में बैठे-बैठे कई आतंकी संगठनों को अपनी गैंग के माध्यम से भारत में कई आपराधिक वारदातों को अंजाम देता रहा और 22 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में अलग-अलग जगह भयानक बम विस्फोट हुए और जिसमें करीब दो सौ सत्तावन लोगों की मौत हो गई और 700 लोग घायल हो गए। जांच में दाऊद का नाम मुंबई बम धमाके के मास्टरमाइंड के रूप में उभरा, जिसके बाद वह अंडरवर्ल्ड के सबसे बड़े और इंडिया का मोस्ट वांटेड डॉन बन गया। हालांकि इस बम धमाके में छोटे राजन और दाऊद की दोस्ती में दरार पड़ गई और दोनों की दोस्ती दुश्मनी में बदल गई और दोनों अलग हो गए। दाऊद पाकिस्तान चला गया, लेकिन वहां कराची में रहकर भारत के खिलाफ अपना जुर्म जारी रखा। इसके बाद 2005 में भारत की खुफिया एजेंसियों ने उसकी बेटी माहरूख की शादी के रिसेप्शन में उसे मारने का प्लान बनाया, लेकिन प्लान लीक होने की वजह से वह बच निकला। वही समय समय पर दाऊद को भारत पर लाने की मांग उठती रही और भारत सरकार पाकिस्तान पर दबाव बनाती रही, लेकिन दाऊद अपना ठिकाना बदलता रहा और अभी तक नहीं पकड़ा गया। आज भी वह भारत का मोस्ट वांटेड अपराधी है।
दोस्तों, अपने नाम और पहचान बदलकर गुनाहों को देता है अंजाम। जी हाँ, कई रिपोर्ट्स और किताबों के मुताबिक दाऊद ने तेरह बार अपनी अलग अलग नाम और पहचान बदलकर अपराध की वारदात को अंजाम दिया है। उसके बारे में यह भी प्रसिद्ध है, उसने कई बार पुलिस के शिकंजे से बचने के लिए अपने चेहरे की सर्जरी भी करवाई है। इसके अलावा अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद के बारे में ऐसी भी खबरें हैं कि पाकिस्तान में वो शेख दाऊद हसन के नाम से रह रहा है और उसके बाद डेविड भाई, अमीर साहब, हाजी साहब आदि के नाम से भी संबंधित संबोधित होता रहा है। इसके अलावा दाऊद के कई अलग अलग ठिकाने होने का भी दावा किया जाता है। दाऊद के पास चार पासपोर्ट होने का भी दावा। दोस्तों, दाऊद पर फिल्में भी बन चुकी है। जी हाँ, अपराध की दुनिया का सबसे बड़ा नाम Dawood Ibrahim के जीवन पर बॉलीवुड में D company, shoot out and Lokhandwala, Black Friday और once upon time in a Mumbai आदि फिल्में बन चुकी हैं। अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim से जुड़े चर्चित विवाद। जी हाँ, Dawood Ibrahim से जुड़ी कुछ कंट्रोवर्सी है जो मैं आपको बताऊंगा। सन उन्नीस सौ तिरानवे में हुई मुंबई में भयानक बम विस्फोट का मास्टरमाइंड Dawood Ibrahim का नाम आता है। इस बम विस्फोट में करीब तीन सौ लोगों की मौत हो गई थी, जबकि सात सौ से ज़्यादा लोग बुरी तरह घायल हो गए थे। अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood Ibrahim के भारत के ज़्यादातर हवाला सिस्टम को कंट्रोल करते हैं और अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद को लेकर कुछ खुफिया एजेंसियों ने यह भी दावा किया था कि वह ब्रिटेन, सिंडिकेट, पश्चिमी यूरोप में बड़े स्तर पर नशीले और मादक पदार्थों का संचालन कर रहा है। दाऊद के संबंध अलकायदा आतंकी संगठन के नेता ओसामा बिन लादेन से होने का भी दावा किया गया था। इसके अलावा दाऊद के संबंध अन्य बड़े आतंकवादी संगठन लश्कर ए तैयबा से भी बताए जाते हैं और ऐसा कहा जाता है कि दाऊद इन संगठनों को खाने पीने की व्यवस्था समेत फाइनेंशियली भी सपोर्ट करता है। साल दो हज़ार तीन में Dawood Ibrahim को भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका की सरकार द्वारा ग्लोबल टेररिस्ट यानी कि वैश्विक आतंकवादी करार दिया गया था। तो दोस्तों, I hope आप सभी को Dawood Ibrahim से जुड़ी जानकारी पसंद आई होगी और ऐसी इंटरेस्टिंग और एजुकेशन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में बेल का आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक कर ले ताकि फ्यूचर में कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आपका भाई आपके लिए वो वीडियो जरूर बनाएगा।